Hello students, welcome back to Mandeep Education Academy's YouTube channel. बच्चों, इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं चैप्टर वेव्स की सबसे इंपॉर्टेंट derivations के बारे में। ना सिर्फ बताने जा रहा हूं बल्कि आपको इन derivations के PDF का लिंक भी दे रहा हूं जो डिस्क्रिप्शन से आप डाउनलोड कर सकते हो और वहां से अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो। बट पहले समझ लो कि कौन-कौन सी derivations हैं जिन पे आपको ज्यादा फोकस करना है, किन की वेटेज ज्यादा है, कौन सी ज्यादा फ्रीक्वेंटली पूछी जाती हैं, तो वो सारी derivations के बारे में जरा बात करते हैं, राइट। हाफ ईयरली एग्जाम्स में तो वेव आता नहीं है क्योंकि ये तो लास्ट चैप्टर है, तो हम बात कर रहे हैं final exams की कि final exam में कौन-कौन सी derivations आ सकती हैं। सो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले डेरिवेशन है वो है equation of derivation of equation of a plane progressive wave. Plane progressive wave बहुत इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है और ये डेरिवेशन आपको final exams में 2 से 3 नंबर की मिलेगी। थ्योरी भी है इसमें, मैथमेटिकल पार्ट भी है। आपको इन सारे derivations को अगर एक्सप्लेन करना है तो आप टॉपिक नेम से मेरे चैनल के नाम से सर्च कर सकते हो, आपको ये सारी derivations पे बढ़िया वीडियो और बहुत बड़ा नहीं छोटा सा बहुत बढ़िया एक्सप्लेनेटरी वीडियो मिल जाएगा, ठीक है। दूसरा है रिलेशन बिटवीन, अच्छा ये वो डेरिवेशन है जिसमें आप y equal to A sine omega t minus k x derive करते हो। Second derivation is relation between, relation between wave velocity and wave velocity and particle velocity. Wave velocity, अगर आपने चैप्टर वेव पढ़ा है तो आपको बिल्कुल आप रिलेट कर पा रहे होगे कि मैं ये कौन से टॉपिक्स की बात कर रहा हूं। अगर आपने चैप्टर नहीं पढ़ा है तो आप जस्ट टॉपिक्स नोट कर लो, आपके पास टाइम कम है तो इन derivations को वहां से प्रिपेयर कर लेना। थोड़ा सा कॉन्सेप्ट पहले किसी वन शॉट वीडियो से वेव का ले लेना, नहीं तो बिल्कुल कंफ्यूज हो जाओगे। छोटी सी डेरिवेशन है, 2 नंबर की आती है, but these two derivations are very important. अब बात करते हैं स्टैंडिंग वेव्स की। स्टैंडिंग वेव्स की दो derivations हैं, स्टैंडिंग वेव्स की दो derivations हैं। एक तो स्टैंडिंग वेव्स हैं स्ट्रेच्ड स्ट्रिंग्स में, stretched strings and organ pipes.
ये दो अलग-अलग derivations हैं जिसमें आपको फंडामेंटल मोड क्या है, डिफरेंट डिफरेंट हार्मोनिक्स के, डिफरेंट डिफरेंट हार्मोनिक्स की फ्रीक्वेंसी के फॉर्मूले डिराइव करने होते हैं। थोड़ा सा आपको डिटेल में आइडिया लेना पड़ेगा, बट दोनों पे मैंने बढ़िया शॉर्ट वीडियो बनाया हुआ है, आप जाकर सीख सकते हो, बट ये डेरिवेशन भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इनमें से किसी भी एक पे 3 से 5 नंबर का क्वेश्चन आएगा। फिर डेरिवेशन आती है बच्चों बीट्स की। बीट इंटरवल और बीट फ्रीक्वेंसी पे 2 से 3 नंबर की डेरिवेशन पूछी जाती है बहुत बार स्कूल एग्जाम्स में। और उसके बाद डॉपलर इफेक्ट टॉपिक सिलेबस में नहीं है, अगर आपके स्कूल में करवाया है तो आपको करना पड़ेगा, लेकिन डॉपलर इफेक्ट से ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है फॉर्मूला, वो भी सिलेबस में नहीं है, ठीक है। ये, ये आपकी सिलेबस की हो गई। अभी एक दो derivations और है सिलेबस की, उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है तो एंड में बताऊंगा। न्यूटन्स फॉर्मूला, न्यूटन्स फॉर्मूला, इन सब पे आपको मेरे लेक्चर्स मिल जाएंगे। Newton's formula for, for velocity of sound in gases, velocity of sound in air, Newton's formula. Newton ने एक फॉर्मूला डिराइव किया था, क्या क्या नहीं किया न्यूटन ने, सब कुछ तो किया, तो यहां, यहां भी इसने किया। एक फॉर्मूला डिराइव किया था वेव की वेलोसिटी के लिए, उस फॉर्मूले से वैल्यू थोड़ी सी गलत आई थी, वेव की वेलोसिटी के लिए नहीं, साउंड की वेलोसिटी के लिए, साउंड भी तो वेव ही होता है, तो साउंड की वेलोसिटी के लिए न्यूटन ने एक फॉर्मूला डिराइव किया था, वो डेरिवेशन है। बट उस फॉर्मूले से जो वैल्यू आई थी साउंड की वेलोसिटी की वो थोड़ी सी गलत आई थी, फिर उसको एक और साइंटिस्ट लाप्लास जिसका नाम था उसने करेक्ट करके करेक्ट फॉर्मूला डिराइव किया था। तो ये 5 नंबर का पूरा क्वेश्चन आता है, लेकिन स्कूल में करवाया गया हो तो Newton's formula for velocity of sound in gases and Laplace's correction, ठीक है, इस पे मैंने वीडियो बनाया हुआ है। मैंने ये डेरिवेशन भी अपने PDF में डाल दी है कि जिनके स्कूल में करवाया है तो इंपॉर्टेंट है। अगर सिर्फ न्यूटन का फॉर्मूला डिराइव करने को आएगा तो 3 नंबर का आएगा, साथ में लाप्लास करेक्शन भी डाल देंगे तो पूरा 5 नंबर का आपका टॉपिक आ सकता है। इसके अलावा दो बहुत छोटे-छोटे derivations हैं, वो भी मैंने PDF में डाल दिए, कोई बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। Velocity of transverse wave on a stretched string, खींची हुई जो स्ट्रिंग होती है उसको जब आप ऐसे करते हो तो उसमें एक वेव चलती है, उसकी वेलोसिटी का formula under root T by lambda होता है, वो आप देख लेना, मैंने PDF में सब लिख दिया है। And velocity of sound, velocity of sound in gases का एक फॉर्मूला होता है कि जब साउंड किसी गैस में ट्रेवल करता है तो उसकी वेलोसिटी होती है under root B by rho, where B is the bulk modulus of the gas and rho is the density of the gas, right. ये दो डेरिवेशन, बट ये कोई इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि इनकी डेरिवेशन भी जो आपने चैप्टर 1 में वो टॉपिक पढ़ा था डायमेंशंस वाला, उससे करी गई है, तो कोई पूछा नहीं जाता, लेकिन अगर पूछा जाएगा तो 2 नंबर का पूछा जाएगा। PDF के अंदर पहली और दूसरी derivations हैं ये, बाकी जो इंपॉर्टेंट derivations हैं ये तो इक्वली इंपॉर्टेंट है चारों derivations, तो इनको अच्छे से प्रिपेयर कर लेना। अगर ये स्कूल में करवाई है तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, और एंड की दो बताई वो उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है।
लेकिन छोड़ के मत जाना, बहुत ही ईजी है, कुछ करना ही नहीं, डायमेंशन वाले मेथड से उसको प्रिपेयर कर लेना। तो PDF डाउनलोड करके derivations प्रिपेयर कर लेना। मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए ऑल द वेरी बेस्ट।